राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, इस बार जन्माष्टमी का पर्व 6 सितंबर और 7 सितंबर दोनों ही दिन मनाया जाएगा। 6 सितंबर को गृहस्थ लोग व्रत रखेंगे, वहीं साधु संतों के लिए जन्माष्टमी 7 सितंबर की होगी। इस बार जन्माष्टमी पर रोहिणी नक्षत्र रहेगा और स्वास्थ्य सिद्धि योग बन रहा है, जिससे इस बार की जन्माष्टमी और भी ज़्यादा खास हो गई है। दोस्तों, धर्मशास्त्रों के अनुसार अर्धरात्रि के समय भगवान श्री krishna का जन्म हुआ था, इसलिए भगवान श्री krishna का पूजन अर्धरात्रि में किया जाता है। इस बार पूजन का शुभ मुहूर्त 6 सितंबर की रात ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से देर रात बारह बजकर बयालीस मिनट तक का रहेगा। कुछ लोग जन्माष्टमी पर अर्धरात्रि में पूजन के पश्चात व्रत का पारण कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। धर्मशास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी व्रत का पारण रोहिणी नक्षत्र और अष्टमी तिथि समाप्त होने के बाद करना चाहिए। दोस्तों, इस बार रोहिणी नक्षत्र तो 7 सितंबर की सुबह समाप्त हो जाएगा, लेकिन अष्टमी तिथि 7 सितंबर की दोपहर चार बजकर चौदह मिनट पर समाप्त होगी, इसलिए व्रत का पारण दोपहर चार बजकर चौदह मिनट के बाद करना ही शुभ रहेगा। अगर इतने लंबे समय आप भूखे ना रह सकें तो 7 सितंबर की सुबह सूर्योदय के पश्चात भी आप पारण कर सकते हैं। इस बार की श्री krishna janmashtami अत्यंत फल देने वाली है, क्योंकि यह दुर्लभ संयोग में आ रही है। शास्त्रों के अनुसार krishna janmashtami का व्रत करने से हजारों एकादशियों का व्रत करने से भी अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। दोस्तों, जन्माष्टमी का दिन भगवान श्री krishna की कृपा प्राप्त करने के लिए और भगवान श्री krishna को प्रसन्न करने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। जन्माष्टमी पर व्रत भी रखा जाता है और इस व्रत को व्रतराज कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी का व्रत करने से भगवान श्री krishna की कृपा से जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है और मनचाहा वरदान प्राप्त होता है। लेकिन दोस्तों, कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में शास्त्रों में बताया गया है जिन्हें अगर आप जन्माष्टमी के दिन गलती से भी खा लेते हैं तो इससे आपको जन्माष्टमी व्रत और पूजन का फल प्राप्त नहीं होगा, व्रत टूट जाता है। दोस्तों, भगवान श्री krishna और राधा रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए यह जानना अति आवश्यक है कि जन्माष्टमी के दिन आपने व्रत रखा है या नहीं भी रखा, तो भी ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनका आपको आज के दिन भूल कर भी सेवन नहीं करना चाहिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। और भगवान श्री krishna की, राधा रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री krishna अवश्य लिखें।
आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि अगर आपने जन्माष्टमी का व्रत रखा है या नहीं भी रखा तो भी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका सेवन आपको आज के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आज के दिन बैंगन और हरी साग का सेवन भूल कर भी ना करें। शास्त्रों में इसे वर्जित माना गया है। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्री krishna कभी भी ऐसे व्यक्ति पर कृपा नहीं करते जो जाने अनजाने में किसी जीव को कष्ट पहुंचाते हैं। और बैंगन और हरे साग जैसे कि पालक वगैरह में, मूली के पत्तों इत्यादि में कीड़े बहुत लगे होते हैं। और जैसे अगर आप बैंगन काट रहे हैं और बैंगन काटते में भी आपसे गलती से कोई सुड़ी वगैरह कट जाती है, किसी जीव को कष्ट पहुंचता है, तो इससे आपको पाप लगेगा और इससे आपके जीवन में भी कष्ट आएगा। इसलिए आज के दिन भूल कर भी बैंगन और पालक या हरे साग का सेवन ना करें। इसके अलावा आज के दिन मूली का सेवन करना भी शास्त्रों में वर्जित बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी के दिन अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। जो व्यक्ति आज के दिन अन्न का सेवन करता है उसे नरक की यातनाएं भोगनी पड़ती हैं। लेकिन जो वृद्ध हैं, बच्चे हैं या फिर आप गर्भवती महिला हैं, आपको कोई बीमारी है और आप बिना अन्न का सेवन किए नहीं रह सकते, यानी कि आप व्रत नहीं रख सकते, तो इस स्थिति में आपको दोष नहीं लगेगा। लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप अन्न का सेवन करें, यानी कि भोजन करें तो अपने घर का ही करें, दूसरे के घर का भोजन आज के दिन भूल कर भी ना करें। आप होटल वगैरह से खाना मंगाकर खा सकते हैं क्योंकि वहाँ आप रुपए देकर खाना ले रहे हैं, लेकिन किसी दूसरे के घर का अन्न आज के दिन भूल कर भी ना खाएं और ना ही बच्चों को खाने दें। ऐसा करने से पाप लगता है। शास्त्रों में बताया गया है जो व्यक्ति आज के दिन दूसरे के अन्न का सेवन करता है, माँ लक्ष्मी उससे नाराज हो जाती हैं। इसके अलावा आज के दिन नारियल के तेल का सेवन भी नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से संतान सुख में कमी आती है। जन्माष्टमी के पावन पर्व पर तिल के तेल का सेवन ना करें। ऐसा करने से उम्र घटती है। आज के दिन गुड़ भी ना खाएं, अन्यथा स्वर बिगड़ जाता है। गुड़ आप डायरेक्ट ना खाएं। गुड़ का कोई मिष्ठान है या भगवान जी को गुड़ की किसी चीज़ का भोग लगाया है तो उसका सेवन आप कर सकते हैं। भगवान श्री krishna को दूध, मक्खन, दही अत्यधिक प्रिय हैं। आज के दिन अगर आप इन चीज़ों का सेवन कर रहे हैं तो सबसे पहले आप भगवान जी को इनका भोग लगाएं, उसके पश्चात ही सेवन करें। हो सके तो जो भी वस्तु खाएं पहले भगवान जी को भोग लगाने के पश्चात ही आप उन वस्तुओं का सेवन करें। आज के दिन मीट, मछली, अंडा इत्यादि का भूल कर भी सेवन ना करें।
इन चीज़ों का सेवन करने का मतलब है जीव हिंसा, और अगर जो व्यक्ति आज के दिन जीव हिंसा करता है, इन चीज़ों का सेवन करता है, उसे जीवन भर कष्ट भोगना पड़ता है। इनके अलावा आज के दिन तंबाकू, प्याज, लहसुन, मदिरा, सिगरेट का भी सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सभी तामसिक चीज़ें होती हैं। इन चीज़ों को खाने से तामसिक प्रवृत्ति बढ़ती है। तामसिक प्रवृत्ति जब बढ़ती है तो गुस्सा आता है, दूसरों के लिए बुरे विचार आते हैं, नकारात्मक सोच, खराब सोच आती है और यह चीज़ें भगवान श्री krishna को बिल्कुल पसंद नहीं है। आज के दिन अधिक से अधिक भगवान श्री krishna का ध्यान करें और उनका पूजन करें। अपने मन को शांत रखें और निर्मल रखें। मार्केट की ऐसी चीज़ें जैसे छोले भटूरे, पिज़्ज़ा वगैरह, बर्गर, इनमें आपको मालूम है प्याज डलती है, तो अभी इन चीज़ों का सेवन आपको आज के दिन नहीं करना चाहिए। आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि अगर आपने जन्माष्टमी का व्रत रखा है तो इन चीज़ों के अलावा और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका सेवन आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए और व्रत रखने वाले आज के दिन क्या खा सकते हैं। व्रत रखने वालों को अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। अन्न यानी कि गेहूं का आटा, सूजी, बेसन, बाजरा, मक्का, चावल, सभी प्रकार की दालें, मटर, चना, हरी मटर, यह सभी अन्न होता है। सरसों के तेल का सेवन भी ना करें। मसालों में आप हींग और haldi का सेवन ना करें। अगर लाल मिर्च सरसों का तेल डालकर पीसी जाती है तो लाल मिर्च का सेवन भी ना करें। सादा नमक ना खाएं। आज के दिन व्रत वाले नमक, सेंधा नमक का ही सेवन करें। काले नमक का सेवन भी ना करें। सभी प्रकार के ड्राई फ्रूट्स का सेवन कर सकते हैं, लेकिन किशमिश, मुनक्के वगैरह में कीड़े लग जाते हैं तो इनका सेवन सावधानी पूर्वक करें। मिठाई में आप उस मिठाई का सेवन ना करें जिसमें अन्न होता है, जैसे कि बालूशाही, इमरती, जलेबी, घेवर वगैरह, सोन पपड़ी, इनमें अन्न होता है, इनका सेवन ना करें। आप पेठा, पेड़ा या बर्फ़ी ऐसे मिठाई का सेवन कर सकते हैं। सवा के चावल की खीर बनाकर उसका भी सेवन कर सकते हैं। आज के दिन आप सवा के चावल खा सकते हैं, कूटू, सिंघाड़ी के पकवान बनाकर खा सकते हैं, साबूदाना भी खा सकते हैं। सब्जियों में लौकी, तुरई, कासी फल, आलू, अरबी का सेवन कर सकते हैं। हरी मिर्च का भी सेवन कर सकते हैं। आप काली मिर्च, गरम मसाले, जीरे, इसका भी सेवन कर सकते हैं। ध्यान रखें, बाजार के किसी भी प्रकार के जूस, ड्रिंक वगैरह का सेवन ना करें। आप घर पर फलों का जूस निकालकर उनका सेवन कर सकते हैं। आज के व्रत में आप किसी भी प्रकार का फल खा सकते हैं, लेकिन व्रत रखने वाले आज के दिन नींबू या फिर शिकंजी का सेवन ना करें। आप गोला या पानी वाले नारियल का सेवन कर सकते हैं। नारियल पानी भी पी सकते हैं।
व्रत रखने वाले कितनी भी बार फलहार का सेवन कर सकते हैं। व्रत का पारण जन्माष्टमी के अगले दिन ही किया जाता है। दोस्तों, आइए अब जानते हैं कुछ हेल्थ टिप्स। व्रत में कमजोरी ना लगे, इम्यूनिटी सिस्टम भी मजबूत रहे और ऊर्जा भी मिले, इसके लिए आप व्रत की शुरुआत सुबह एक मुट्ठी बादाम या अखरोट खाकर करें। इससे आपका इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर नहीं होगा। जन्माष्टमी के व्रत में खूब फल खा सकते हैं। इससे आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होगी और आपको डिहाइड्रेशन नहीं होगा। आप केला, सेब, अमरूद ऐसे फल खा सकते हैं, लेकिन आप अधिक पानी वाले फल खाएं जैसे कि तरबूज या नारियल पानी भी पी सकते हैं। इससे आपको अधिक समय तक भूख भी नहीं लगेगी और शरीर में पानी की कमी भी नहीं होगी। जन्माष्टमी के व्रत में आप साबूदाने की खिचड़ी और कूटू के आटे की पूड़ियाँ या पराठे बनाकर जरूर खाएं। ये दोनों ही चीज़ हल्की होती हैं और इससे पेट भी भर जाता है। जन्माष्टमी के व्रत में चाय कॉफ़ी का सेवन कर सकते हैं, लेकिन दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही चाय कॉफ़ी के साथ कुछ ज़रूर खाएं, वरना आपको एसिडिटी या गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, फलों की बात करें तो आजकल अमरूद बहुत मिलता है और जन्माष्टमी के व्रत में अमरूद भी खाया जा सकता है, लेकिन अमरूद में आजकल बहुत सुड़ियाँ होती हैं और अमरूद काटते वक्त या खाते वक्त आपसे अगर कोई सुड़ी मर जाती है या आप गलती से भी कोई सुड़ी खा लेते हैं तो यह जीव हिंसा होगी और इससे आपको पाप लगेगा और आपका व्रत और पूजन भंग हो जाएगा। इसलिए आज के दिन अमरूद का सेवन भी ना करें। दोस्तों, जन्माष्टमी के पावन पर्व पर भगवान श्री कृष्ण राधा रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए इन बातों का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए कमेंट बॉक्स में राधे कृष्णा राधे राधे जय श्री कृष्णा जरूर लिखें। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और यूज़फुल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.